पाठ 22 मौखिक अभिव्यक्ति Oral Expression. भाषा सीखते समय आप भाषा को कौशल स्किल के रूप में सीखते हैं, अर्थात भाषा अधिगम लैंग्वेज लर्निंग कौशलों का अधिगम है। हर भाषा के चार कौशल होते हैं, सुनना लिसनिंग, बोलना स्पीकिंग, पढ़ना रीडिंग, लिखना राइटिंग। इन कौशलों में सुनना तथा बोलना कौशलों का संबंध भाषा के उच्चरित या बोलचाल के रूप में होता है तथा पढ़ना और लिखना दोनों में लिखित भाषा का प्रयोग होता है। इसीलिए सुनना व बोलना मौखिक कौशल Oral स्किल्स तथा लिखना व पढ़ना लिखित कौशल रिटन स्किल्स कहलाते हैं। भाषा के चारों कौशलों को अलग-अलग कैसे विकसित करें, अब हम इसकी चर्चा करेंगे। श्रवण कौशल के विकास की विधि। श्रवण कौशलों को विकसित करने के लिए उचित होगा कि प्रारंभ में छात्रों को सरल कथन या वार्तालाप, चुटकुले, देखे हुए नाटक, देखी हुई फिल्मों की कहानी सुनाएं। बाद में सरल गद्यांश, कविताएं आदि ली जा सकती हैं। जो भी सामग्री सुनाई जा रही है उससे संबंधित लघु प्रश्न तैयार कर लें। ध्यान रखें, प्रश्न इस तरह के होने चाहिए कि छात्र एक शब्द या वाक्यांश में ही उनके उत्तर दे सकें। यहाँ हम केवल एक चुटकुला और एक संवाद उदाहरण के रूप में ले रहे हैं। चुटकुला। पति शाम को बहुत उदास होकर घर लौटा। पत्नी, क्या हुआ जी, क्यों उदास हो? पति, आज हमारे ऑफिस में एक हादसा हो गया। ऑफिस की बिल्डिंग गिर गई और सारे लोग मर गए। तो आप कैसे बचे? मैं पान खाने बाहर चला गया था। चलो शुक्र है भगवान का। थोड़ी देर में ही टीवी पर खबर आने लगी कि सरकार ने सभी मृतकों के परिवार वालों को एक एक करोड़ रुपए देने का फैसला किया है। पत्नी गुस्से में, न जाने तुम्हारी ये पान खाने की आदत कब छूटेगी। अब इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। प्रश्न एक, पति के घर लौटने पर पत्नी ने उससे क्या पूछा? दो, पति ने क्या उत्तर दिया? तीन, पति की उदासी का कारण क्या था? चार, ऑफिस में क्या हादसा हुआ था? पांच, हादसे से पति कैसे बच गया? छह, चलो शुक्र है भगवान का, ऐसा पत्नी ने क्यों कहा? सात, टेलीविजन पर क्या खबर आई? आठ, ना जाने तुम्हारी ये पान खाने की आदत कब छूटेगी, ऐसा पत्नी ने क्यों कहा? वार्तालाप। दीपा, कैसी हो माला, इतने दिनों से दिखाई नहीं दी। माला, ठीक हूँ, अपने चचेरे भाई की शादी में आगरा गई हुई थी। तुम बताओ कैसी हो?
मैं भी ठीक हूँ। तुम्हारे बड़े भाई साहब ने मेडिकल की प्रवेश परीक्षा दी थी, क्या परिणाम रहा? उनका मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हो गया है। भाई साहब को मेरी ओर से शुभकामनाएँ देना। आजकल वे कहाँ हैं? वे कानपुर चले गए हैं। अच्छा, कानपुर में कहाँ रहते हैं? कॉलेज के छात्रावास में। चलो, अभी तो चलती हूँ, किसी दिन मिठाई खाने तुम्हारे घर आऊँगी। ठीक है, ज़रूर आना। Okay, bye. इस वार्तालाप पर निम्नलिखित प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। प्रश्न एक, माला कौन है? दो, दीपा कहाँ गई हुई थी? तीन, दीपा आगरा क्यों गई थी? चार, माला के बड़े भाई ने कौन सी परीक्षा दी थी? पाँच, माला के बड़े भाई का एडमिशन किस कॉलेज में हुआ है? छह, माला के बड़े भाई कानपुर में कहाँ रहते हैं? सात, दीपा ने क्यों कहा कि वह माला के घर मिठाई खाने जाएगी? चित्र देखकर कहानी सुनाना। चित्रों को देखकर कहानी सुनाना भी एक विशेषता है। यह विशेषता छोटे बच्चों में सबसे अधिक पाई जाती है। बच्चे चित्रों को देखकर अपनी कल्पना की उड़ान से उन चित्रों से अपने मन में तरह-तरह की कहानियों की कल्पना करते रहते हैं। उच्चारण का मूल्यांकन। उच्चारण कौशल का मूल्यांकन करते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। यह देखना चाहिए कि शिक्षार्थी उच्चारण करते समय स्पष्ट रूप से उच्चारण कर पाने में समर्थ है या नहीं। हो सकता है शिक्षार्थी केवल अलग-अलग शब्दों और पदों के प्रयोग की योग्यता प्रदर्शित करता हो, पर सुसंबद्ध स्तर पर बोल पाता है या नहीं। परिचित संदर्भों में सुसंबद्ध कथनों का प्रयोग शुद्धता से करता है या नहीं। चित्र देखकर कहानी सुनाना। कहानी वर्णन, मिट्ठू राम की परेशानी। एक तोता था मिट्ठू राम, पिंजरा ही उसका घर था और वही उसकी दुनिया। मिट्ठू राम की आवाज़ बड़ी अच्छी थी, पर वह सिर्फ़ रात को ही गाता था। एक रात जब मिट्ठू राम गाना गा रहा था तो वहाँ से एक चमगादड़ निकला। चमगादड़ ने देखा कि मिट्ठू राम की आवाज़ बहुत ही मीठी है, तो उसने पूछा, क्यों भाई, तुम्हारी आवाज़ इतनी मीठी है तो तुम सिर्फ़ रात को ही क्यों गाते हो? मिट्ठू राम ने इसकी वजह बताते हुए कहा, एक बार जब मैं जंगल में दिन के समय गाना गा रहा था तो एक शिकारी उधर से निकला। उसने मेरी आवाज़ सुनी और इसी कारण उसने मुझे पकड़ लिया। तब से अभी तक मैं इस पिंजरे में कैद हूँ। यह बताकर मिट्ठू राम बोला, इसके बाद से मैंने यही सीख लिया कि दिन में गाना मुसीबत का कारण बन सकता है और इसलिए अब मैं रात को ही गाता हूँ। यह सुनकर चमगादड़ बोला, मित्र, यह तो तुम्हें पकड़े जाने से पहले सोचना चाहिए था।
सच भी है कि कई बार हम गलतियाँ करने के बाद ही उससे कुछ न कुछ सीखते हैं, पर ज़रूरी नहीं कि हर बार सीखने के लिए गलती ही की जाए। कई बार किसी काम को करने से पहले कुछ सावधानियाँ बरत कर हम गलतियों से बच सकते हैं और नुकसान से भी। तो याद रखिए, बुद्धिमान वही होता है जो सोच विचार कर काम करता है।